वायू सेना का बड़ा फ्यूचर प्लैन पांचवीं पीढ़ी के फाइटर चेट की तैयारी वायू सेना में आने वाली है सौदेशी एमका की बारी दुनिया के देशों में इस वक्त हत्यारों की होड मची है इसी हत्यारों की होड के बीच पीयम मोधी के अगवाई वाले नए भारत ने वायू सेना को वो दिशा दी है जहां हम आकाश में एक ऐसा रक्षा कवच तैयार कर चुके हैं जिसे भेद पाना किसी के बस की बात नहीं वायू सेना के एसी रक्षा कवच में अब एमका यानी एडवांस्ट मीडियम कॉमबेट एयरक्राफ्ट की एंट्री होने वाली है पांचवी पीड़ी के इस फाइटर चेट के प्रोटोटाइप पर काम शुरू कर दिया गया है ये एक हाई टेक, स्टेल्थ, फाइटर एयरक्राफ्ट है एरोनॉटिकल डेवलप्रेंट एजनसी द्वारा इसको तैयार किया जा रहा है ये लगातार दस घंटे तक उड़ान भड़ सकता है साथ ये दुश्मन के रेडार सिस्टम को भी आसानी से चक्मा दे सकता है दावा किया जा रहा है कि अगले पांच साल में एमका का पहला प्रोटोटाइप तैयार हो जाएगा कास बात ये कि पिया मोधी के मेंके इंडिया प्रोग्राम के तहित इस आस्मानी रक्षा कबच को तैयार किया जा रहा है न्यूस एटीन इंडिया चोपाल एक ऐसा मंच जहां जब जब बात निकलेगी तो सिर्फ दूर तक नहीं बलकि दुनिया के कोने कोने में जाएगी क्योंकि इस बार बात होगी भारत के वैश्विक महाशक्ती बनने के लक्ष पर सरकार, समाज, सेलेबरिटी और स्पोर्ट स्टार्स के साथ न्यूस एटीन इंडिया चोपाल देखिए सर्फ न्यूस एटीन इंडिया पर